जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel soft study Akash Kumar पर। साथियों, आज के इस वीडियो में करेंगे क्लास ट्वेल्थ ज्योग्राफी 2021 एग्जामिनेशन के लिए बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर के सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक करेंगे। शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मानव भूगोल के किन्हीं चार उपशाखाओं का उल्लेख कीजिए। आप 2021 का मॉडल पेपर देखोगे तो आपको उसमें ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मैंने उसका ही सॉल्यूशन कराने मतलब करा रहा हूँ आप लोगों को। मानव भूगोल के किन्हीं चार उपशाखाओं का उल्लेख करना है। तो साथियों, मैंने आपको ऑलरेडी ये सभी टर्म्स बता रखे हैं कि मानव भूगोल क्या होता है। मैंने आपको चैप्टर बाय चैप्टर कराए हैं और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को, तो उसमें मैंने आपको बता रखा है। यहाँ पर उपशाखाओं की बात की जा रही है तो हम लोग केवल चार उपशाखाओं का नाम ही देंगे क्योंकि टू मार्क्स का क्वेश्चन है आपका, तो इसलिए आप चार उपशाखाओं के नाम देकर ही छोड़ दोगे। कहता है कि मानव भूगोल की शाखाओं में आर्थिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, अधिवास भूगोल, राजनीतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, जो भी आपको लिखना है लिख दीजिए। जितने भी भूगोल के बारे में मैंने आपको बताया है, आप किसी का चार का नाम लिख दीजिएगा, क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, ऑलरेडी मैंने मानव भूगोल को आपको समझा रखा है इसलिए मैं नहीं समझा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन टू हमारा कि मानव विकास सूचकांक की उपयोगिता क्या है, जिसे आप एच डी I के नाम से जानते हो, human development index. Human development index के नाम से भी आप जानते हैं। तो वही क्वेश्चन हमारा कहता है कि मानव विकास सूचकांक की उपयोगिता क्या है, आखिर इसका क्या विशेषता है, क्या उपयोग है। तो कहता है कि जो मानव विकास सूचकांक होता है वो जीवन प्रत्याशा, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, अवधि यानी कि वही अवधि एज बताता है, साक्षरता प्रति व्यक्ति आय का मुख्य सूचक है। यानी क्या इसका मुख्य उपयोगिता क्या है, तो ये आपको बताता है किसका, तो जीवन प्रत्याशा अवधि को बताता है, साक्षरता प्रति व्यक्ति आय का मुख्य सूचक है। और किसी भी राष्ट्र में स्वास्थ्य की बात कर लें हम लोग, शिक्षा की बात कर लें और जीवन स्तर का जो मापन अगर करना हो तो उसमें आपका मानव विकास सूचकांक क्या होता है, बहुत ज़्यादा अपनी भूमिका अदा करता है। तो टू मार्क्स का क्वेश्चन है, अगर आप इतना भी आंसर लिखोगे तो आपको टू मार्क्स फुल में फुल दिए जाएंगे। और थोड़ा सा आप डिस्कस करना चाहें तो आप डिस्कस कर सकते हैं कि नोएस्टी ने मानव विकास सूचकांक के बारे में बताया, जो भी आपको करना है वो आप डिस्कस कर सकते हो, केवल मैं आपको समझा रहा हूँ तो समझिए थोड़ा। थर्ड क्वेश्चन कहता है हमारा, मैंने ऑलरेडी इसका टेलीग्राम पे आप लोगों को भेज दिया था क्या, तो मैंने हर एक राज्य का नाम भेज दिया है कि कौन बॉक्साइट में ज़्यादा उत्पादन करने वाला है, एल्युमिनियम का उत्पादन करने वाला जो कौन है, सिलिकॉन का। ये सब इंपॉर्टेंट रहता है, ज्योग्राफी में तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है तो पूछा जाता है, तो समझेंगे थोड़ा। क्वेश्चन थर्ड है कि बॉक्साइट उत्पादन करने वाले चार राज्यों के नाम बताइए। तो सबसे पहला आपका जो उड़ीसा है वो बहुत ज़्यादा बॉक्साइट का प्रोडक्शन करता है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपका गुजरात आ जाता है और झारखंड, थर्ड पर छत्तीसगढ़ और पांचवा नंबर पर महाराष्ट्र। मैंने पांच नाम लिख दिए हैं ताकि आपको कोई भी चार याद रहेगा, आप एग्जामिनेशन में आसानी से लिख सकते हो। हालांकि बात आती है बॉक्साइट की, तो बॉक्साइट का उपयोग जो होता है वो एल्युमिनियम को बनाने में होता है। एल्युमिनियम का नाम सभी लोग सुने होंगे, बहुत ही एबेंडेंट मात्रा में हमारे धरती पर पाया जाता है, प्रचुर मात्रा में, सबसे ज़्यादा मात्रा में लोहा भी पाया जाता है, बट इसका भी जो एल्युमिनियम का भी मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा है हमारे यहाँ पे धरती पे।
ये उड़ीसा का आपका कुछ ऐसा जो है इसका जगह है जहाँ कालाहांडी हो गया, संबलपुर हो गया, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में बॉक्साइट का क्या होता है तो उत्पादन किया जाता है। तो याद रखिएगा आप, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद हो गया होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन नंबर फोर, थोड़ा समझेंगे इसे। कहता है गहन निर्वाह कृषि क्या होता है। सबसे पहले तो आप जानिए कि आखिर हम कृषि किसे कहते हैं, कृषि क्या होता है। तो कृषि एक आप लोगों को मैंने बताया था कृषि कृषि क्या है, तो ये प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आता है, आप यहीं से ध्यान में रखिएगा। प्राथमिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आपका कृषि आता है। मछली पालन हो गया, आखेट हो गया, ये सब आपका प्राथमिक में आता है। तो कृषि कहते हैं किसको है भाई, पहले तो हम लोग को कृषि के बारे में ही जानना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है आपके एग्जामिनेशन में। तो बात की जाए तो जो फसलों को, फलों को, सब्जियों को उगाते हैं, मतलब उगाना एक तरह से क्या, तो फलों को, फसलों को, सब्जियों को, फूलों को उगाना और पशुओं को पालन करना, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, एक तरह से कृषि कहते हैं। अब कृषि में भी बहुत तरह के कृषि होते हैं। अच्छा, एक आप लोगों ने आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, थोड़ा मैं आपको डिस्कस कर ही देता हूँ यहाँ पे साइड करके, समझ लीजिएगा। कल्चर का, कल्चर के बारे में पूछा जाता है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, कल्चर के बारे में पूछा जाता है। क्या होता है जी, अगर यहाँ पर एग्री लगा दिया, क्या लगा दिया, एग्री, तो एग्रीकल्चर में आपका क्या, सब में कल्चर कल्चर लगाते जाइएगा। पहला बात अगर हम लोग कर लें, कल्चर की बात कर लें, थोड़ा सा पेन को छोटा कर लेता हूँ, एक मिनट। चलिए, तो कल्चर की अगर बात कर लें हम लोग, कल्चर की बात कर लें तो कल्चर में ही आपका आ जाता है पहला, अगर बात कर लें एग्री, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछा जाता है। तो एग्रीकल्चर में क्या होता है कि इसमें मिट्टी की जुताई होती है, फसलों को उगाना, पशुपालन, ये सब आपका एग्रीकल्चर में आता है। सेकंड एक और कल्चर आपकी आती है, उसके बारे में जान लीजिए, सेरीकल्चर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। सेरीकल्चर में क्या होता है कि रेशम के कीटों का पालन होता है, रेशम का जो कीट होता है उसका पालन होता है सेरीकल्चर में। और थर्ड बात करें हम लोग तो होता है पीसी कल्चर, क्या होता है, पीसी कल्चर, थोड़ा ध्यान रखेंगे आप लोग। तो पीसी कल्चर में तालाबों और पोखरों में मछली उछली का पालन जो होता है उसको पीसी कल्चर कहते हैं। एक और इंपॉर्टेंट है आपके लिए वीटी, जो कि पूछा भी गया आपके एग्जामिनेशन में, वीटी कल्चर जो अंगूर की खेती के लिए क्या है तो मशहूर रहता है। वीटी कल्चर मतलब अंगूर की खेती। और एक लास्ट आता है आपका हॉर्टिकल्चर, <laughs> याद रखिएगा कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है जी, इसीलिए मैं करा रहा हूँ। जो सब्जियों को, फूलों को, फलों को उपजाने में ये सब जो होता है वो आपका हॉर्टिकल्चर होता है। तो हम लोग बात कर रहे थे कृषि के बारे में, थोड़ा हम लोग उधर चले गए थे क्योंकि इंपॉर्टेंट था तो मैंने आपको डिस्कस करा दिया। हम लोग बात कर रहे थे कृषि के बारे में, तो बात आती है हमारी कि गहन कृषि क्या है। तो ध्यान में रखेंगे आप लोग, कृषि के प्रकार जो होते हैं वो भौगोलिक दशाओं को, उत्पाद की मांग को, श्रम और प्रौद्योगिकी के स्तर के आधार पर कृषि के दो प्रकारों में किया जाता है, तो विभक्त किया जाता है, बांटा जाता है, वर्गीकृत किया जाता है। कौन? तो पहला होता है आपका निर्वाह कृषि, क्या जी, निर्वाह कृषि। और दूसरा आपका होता है वाणिज्यिक कृषि, यानी कॉमर्शियल होता है, और एक निर्वाह होता है जिसके, जिसको हम लोग करके निर्वाह कर सकते हैं, और एक वाणिज्यिक होता है जिसको हम लोग करके व्यापार करके पैसे धन कमा सकते हैं। अब निर्वाह कृषि में ही दो और कृषि होते हैं आपके, कौन कौन? तो गहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह कृषि। क्वेश्चन हमारा कहता है कि गहन निर्वाह कृषि क्या है, तो ध्यान रखेंगे आप लोग, बहुत ही सिंपल सा है टर्म्स कि गहन निर्वाह कृषि में किसान जो होते हैं एक छोटे भूखंड पर साधारण औजारों और साधारण मतलब सिंपल सा जो औजार हो गया, फहुरा हो गया, कुदारी हो गया, जो भी आप कहिए, हंसुआ, खुरपी, अधिक श्रम से खेती करता है। अधिक धूप वाले दिनों से युक्त जलवायु और उर्वर मृदा वाले खेत में एक वर्ष में एक से अधिक फसलें उगाई जा सकती है। चावल मुख्य फसल होती है। अन्य फसलों में गेहूं, मक्का, दलहन और तिलहन शामिल हैं। गहन निर्वाह कृषि दक्षिण दक्षिण पूर्वी एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया जो कि सबसे ज़्यादा सघन आपका है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, सघन जनसंख्या वाला आपका है, जिसमें आपका चाइना आ जाता है, अपना अपना भारत, चाइना, ये सब आ जाता है। तो ये जो है दक्षिण पूर्वी एशिया में क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में कौन सी कृषि की जाती है, गहन निर्वाह कृषि की जाती है। तो आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन फाइव ई, तो भैया इंपॉर्टेंट होना ही था, इंपॉर्टेंट है ही है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because most of the questions आपके क्रियाकलाप से सब्जेक्टिव हो या ऑब्जेक्टिव पूछे ही जाते हैं, पूछे ही जाते हैं, तो थोड़ा आप लोग ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर जो हमारा फाइव कहता है, तो देखिए द्वितीय क्रियाकलाप को परिभाषित करें, यानी what do you mean by secondary, secondary activities से आप क्या समझते हो, यही आपको बताना है। तो कहता है कि ऐसे क्रियाकलाप जो कच्चे माल या पदार्थ को प्राप्त कर उसमें परिवर्तन या संशोधन कर उसके मूल्य में बढ़ोतरी कर देना ही द्वितीय क्रियाकलाप है। उसके मूल्य में बढ़ोतरी कर देना, यानी कहने का मतलब कि जितना भी हमारे नेचर में, प्रकृति में जितने भी कच्चे माल के रूप में पाए जाते हैं, जैसे कि एग्जांपल लेकर मैं समझा दूं, जैसे आपका होता है कपास, कपास को हम लोग अगर तंतु में बनाते हैं, तंतु में परिवर्तित हो जाता है तो क्या होता है, अधिक मूल्यवान हो जाता है। कपास को अगर तंतु में चेंज कर दीजिएगा तो क्या होता है, तो अधिक उसका दाम जो हो जाता है बढ़ जाता है, क्योंकि उसका उपयोग कपड़ा बनाने में किया जाता है। कपास को अगर तंतु बनाएंगे तो। तो वही कहता है कि प्रकृति में जितने भी पाए जाने वाले कच्चे माल होते हैं उनका रूप बदलकर उन्हें मूल्यवान बना देना, ये आपका द्वितीय क्रियाकलाप कहलाता है साथियों। तो थोड़ा आप लोग इसे याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसे आप लोग समझिएगा। द्वितीय क्रियाकलाप क्या होता है, प्राथमिक क्रियाकलाप होता है, तृतीय क्रियाकलाप क्या होता है। ऐसे मैं आपको ऑलरेडी सब्जेक्टिव कराने वाला हूँ, तो आपको उसमें आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन सिक्स कहता है पर्यटन के चार प्रकारों का उल्लेख कीजिए। अब बात आती है पर्यटन, यानी पर्यटन के चार प्रकार भैया हैं तो उनके बारे में उल्लेख करना है। तो कोई भी चार प्रकार को आप उल्लेख कर लीजिए, पर्यटन के बहुत सारे होते हैं प्रकार। तो उल्लेख देखिए टू मार्क्स का क्वेश्चन है और कह दे रहा है उल्लेख करने के लिए कैसे करेंगे हम लोग। यहाँ पर तो इसी में ही इतना लिखेंगे तो एक मार्क्स मिल जाएगा, ये दो नंबर दो को लिखें तो एक मार्क्स है, ये दो को लिखें तो एक मार्क्स, यानी कि दो टू मार्क्स तो ऐसे ही हो गया, तो इसमें कोई उल्लेख नहीं करना है। ऐसे मैं आपको समझा देता हूँ। चिकित्सा पर्यटन का मतलब आप लोग समझते ही हैं, शैक्षणिक पर्यटन और व्यावसायिक पर्यटन, धार्मिक पर्यटन, जो भी आप लिखिए, जितना भी पर्यटन है उस सब के बारे में आप चार को लिख दीजिए, हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन सेवन, बाह्य स्रोतीकरण क्या है। बाह्य स्रोतीकरण क्या है साथियों, इसका आप लोग हिंदी में अगर अंग्रेजी में समझिएगा तो कहता है आउटसोर्सिंग।
आउटसोर्सिंग यानी कहने का मतलब आउट मतलब बाहर, आउटसोर्सिंग मतलब साधन, यानी बाहरी साधन को ही कहते हैं बाह्य स्रोतीकरण। ध्यान में रखिएगा, बाह्य स्रोतीकरण करण का मतलब हो गया बाहरी साधन। एक ऐसा साधन होता है जिसमें व्यावसायिक कार्य को करने के लिए तीसरे पक्ष को काम पर रखा जाता है, यानी बाहरी साधन को अपने काम पर रखा जाता है। जैसे मान लीजिए आपको कोई काम करवाना है, जैसे कोई कैंटीन का एग्जाम्पल लीजिए, कुछ भी ऑप्शन लेकर समझ सकते हो, तो आप बाहरी बाहरी साधन का उपयोग करके क्या करते हैं, अपने व्यवसायिक कार्यों को करते हैं, तीसरे पक्ष को काम पर रखा जाता है, तो उसे कहते हैं हम लोग बाह्य स्रोतीकरण। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन नंबर एट, सड़क परिवहन के किन्हीं दो विशेषताओं को लिखिए। सड़क परिवहन में किन्हीं दो विशेषताओं को बताना है, यानी दो विशेषता इसके बता दीजिए। तो कहता है कि सड़क परिवहन की दो विशेषताएं निम्न हैं। पहला, सिंपल सा जो आप फील करते हैं उसे लिख दीजिए। स्कूल जाने में क्या होता है, सड़क बनने के कारण हम लोग स्कूल आसानी से जा सकते हैं, सड़क बनने के कारण एग्जाम एग्जामिनेशन देने आसानी से जा सकते हैं। और ये भी बात है कि सड़क बन जाने से अगर हम लोग ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करते हैं तो शहरों में जाने के लिए यानी डॉक्टरों की अगर आवश्यकता हमें पड़ती है, मतलब हर चीज़ से हम लोग क्या होते हैं, शहर से कनेक्ट हो जाते हैं। तो वही कहता है कि सड़कें उपभोक्ताओं को घरों को, नगरों, बंदरगाहों, हवाई अड्डों आदि से जोड़ता है। ठीक है, सिंपल सा टर्म्स। नेक्स्ट कहता है कि उत्पादक एवं व्यापारी वर्ग सड़क परिवहन के माध्यम से अपने माल को आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं। बिल्कुल वही बात है ना, अपने जितने भी उनके पास जितने औद्योगिक जितने भी हो गए जो सामान उपजाएंगे उसको एक जगह से दूसरे जगह आसानी से क्या करते हैं तो ले जाते हैं। ध्यान में रखिएगा, याद नहीं करना है, केवल समझ जाना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कहता है नाइन, पतन के चार प्रकारों का उल्लेख कीजिए। पतन क्या होते हैं, पतन कितने होते हैं, चार प्रकार के यहाँ उल्लेख करना है। तो बहुत सारे पतन होते हैं जी। पतन के प्रकार औद्योगिक पतन होता है, वाणिज्यिक पतन होता है, विस्तृत पतन होता है, अंतर्देशीय पतन होता है, बाह्य पतन होता है, नौसेना पतन होता है, तेल पतन होता है, बहुत सारे पतन होते हैं। आपको जितने के बारे में रसायन पतन होता है। औद्योगिक पतन कहने का मतलब थोड़ा थोड़ा समझ लीजिएगा अगर आपको समझना हो तो। औद्योगिक पतन कहने का मतलब होता है कि दो पतन जो नौभार के लिए, जैसे अनाज उनाज के लिए हो गया तो औद्योगिक उद्योग औद्योगिक के लिए हो गया तो उसको औद्योगिक पतन, जैसे तेल रसायन ये सब के लिए हो गया तो औद्योगिक पतन। वाणिज्यिक पतन क्या होता है, तो ये पतन सामान्य नौभार जैसे आपके हो गए उत्पाद निर्मित वस्तुओं का निष्पादन करते हैं, ये निपटारा करते हैं, समझिएगा। विस्तृत पतन जो हो गया थोड़ा सा विस्तृत रहेंगे ही, ये पतन बड़े परिणाम को सामान्य नौभार का थोक एवं प्रबंध करते हैं, थोक में प्रबंध करते हैं। अंतर्देशीय और बाह्य पतन का मतलब आप लोग सिंपल सा टर्म्स में समझते हो। नेक्स्ट हमारा कहता है क्वेश्चन नंबर टेन, हाँ थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ऊष्मा द्वीप कहाँ पाया जाता है। अब देखिए पहले हम लोग तो ये जानेंगे कि ऊष्मा द्वीप होता क्या है। ऊष्मा द्वीप जैसे आपके घर हो गए, जितना भी हमारा जैसे घर हो गया ना, ऊष्मा द्वीप की बात ही कर ले हम लोग, तो ऊष्मा द्वीप में जैसे शहर या नगर के कहिए कि संरचनात्मक या कार्यात्मक, जैसे ऊष्मा द्वीप कहने का मतलब जैसे हमारे गांव नगर जितने भी ग्रामीण अधिवास होते हैं वहाँ पे अगर फैक्ट्री कोई खोल दिया जाए, कोई फैक्ट्री खोल दिया जाए तो वहाँ पर क्या होता है, वायु का पॉल्यूशन हो जाता है, वायु प्रदूषण हो जाता है। और वायु प्रदूषण के कारण वहाँ पे गरम गरम मतलब इस धरती से एक किलोमीटर से दो किलोमीटर के बीच में वहाँ पर बहुत ही मतलब एक तरह से गर्मी के जैसा एक अपने आप को परत चला जाता है। तो महाद्वीप के बारे में आप लोग सुने होंगे, लेकिन आज आप लोगों को उष्मा द्वीप के बारे में, उष्मा मतलब गर्मी, यानी गर्मी का एहसास होना कहाँ में, तो नगर एवं ग्रामीण में, तो उसे हम लोग उष्मा द्वीप कहते हैं। और उष्मा द्वीप कहाँ पाया जाता है, तो नगर एवं ग्रामीण में। यहाँ पर क्या होते हैं ना, बहुत ज़्यादा मात्रा में आपके उद्योग खोले जाते हैं, फैक्ट्री, कल कारखाने, जिसके कारण ऐसा होता है वायु प्रदूषण के कारण। तो शहर या नगर के संरचनात्मक या कार्यात्मक जितने भी आपके संरचनाएं होती हैं और जिसके कारण उद्योग अगर खुलते हैं और जो भी वहाँ पे ऊष्मा उत्पन्न होती है उसको ऊष्मा द्वीप कहा जाता है। और ऊष्मा द्वीप कहाँ पाया जाता है, तो नगर एवं ग्रामीण ग्रामीण में। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने टेन क्वेश्चन को किया, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत कम कम क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ ताकि आप सभी क्वेश्चन को याद कर लें। और बाकी मैं ज्योग्राफी का एक, एक एन सी आर टी से सिलेक्टेड सभी क्वेश्चन को बना ही दूंगा, जिसमें आप लोग देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। एंड जितने भी previous year previous year subjective question पूछे गए हैं उन सभी की वीडियो आप लोग को मिल जाएगी। तो take care all of you, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा।